जै अंबे गवरी, मैया जै शामा गवरी बम्मी, डाइट को एक व्रब में पी सट पैंकिया। ओ, नारियल पानू दी सकते हैं। अच्छा। मम्मी, क्या मैं थोड़ा सा और खा सकती हूँ या। कुछ होगा तो नहीं ना। मम्मी। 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 कुट्टू के पकोड़े। किसी दुकान का नाम है क्या। नहीं। दुकान से कुट्टू का आटा लेके पकोड़े बनाते हैं। मम्मी। मम्मी। दही बड़े खा सकते हैं क्या। क्या। स्तमेक के दही बड़े। नहीं। सामक के दही बड़े भी बना सकते हैं। और अगर पुछ मीटा खाना हो तो। अमरंद के लड्डू। मैं सामक के खीर खा सकते हैं। थैंक्यू माता राहनी आप सबका ख्याल रखती हो मा अश्टमी पहला आती है न अपमी अश्टमी ठीक है मैं अश्टमी की पूजा कर रही हूँ ओम जै जगदी शहरे स्वामी जै जगदी शहरे भाक्त जनों के संकट भाक्त जनों के संकट ओम जै जगदी शहरे, स्वामी जै जगदी शहरे, बाक्त चनों के संकट चल में दूर करे, ओम जै जगदी शहरे. ये नवरात्रे व्रत के आठ दिन इतनी परेशाना होती, अगर वो जानती कि अपने व्रत के दौरान भी हम स्वाधिश टिभी अंजन खा सकते हैं। हमें बस इतना पता होना चाहिए कि इन्हें बनाने के लिए हमें प्रभ्में इस्तमाल में आने वाले मिलिट्स काम में लाने चाहिए। हम इस्तमाल कर सकते हैं बान याड़ यानि की सामक के चावद, बकवीट यानि की खुटू और अमरंध यानि की राजगीरा। इसे North India में चौलाई भी भोते हैं चौलाई के लड़्टू North India में बहुत फेमस है इन मिलिट्स से तकरीबन बहुत स्टफ यंजन बन सकते हैं जो हमारे रोज के इस्थमाल करने वाले चावल या गेहूं के आटे से बनते हैं अगले व्रत के लिए पहले से ही तयारी करके रखी ओर्गानिकली ग्रोन, अनपॉलिष्ट और सुपीर क्वालिटी के मिलिट्स खरी दिये मीजौस और ग्रेनौस मिलिट्स ब्रांड से ये आपको इनके वेबसाइट से मिल सकते हैं और ये अमेजॉन पर ग्लाग है